Hey everyone, this is Rupali and welcome to B.Ed Learners, a unit of aspiring teachers. तो जो भी बच्चे Aspiring Teachers से पढ़ रहे थे B.Ed का knowledge and curriculum second year के सारे सब्जेक्ट्स एमसीक्यू वाइज, तो वही हम knowledge and curriculum जितने भी B.Ed के सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट्स हैं वो हम bedlearners पर कवर करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको फर्स्ट ईयर के भी कुछ कुछ टॉपिक्स करवाती रहूंगी। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे डिटेल के अंदर। तो जिन्होंने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ एंड सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, क्योंकि हम यहाँ पर हर एक टॉपिक को डिटेल में पढ़ेंगे। और आज, आज आप लोगों का टॉपिक है first topic knowledge and curriculum से कि what is knowledge, knowledge क्या होता है, उसके टाइप्स क्या हैं, करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये भी सीखेंगे इसके अंदर कि आपको क्वेश्चंस कैसे लिखने हैं, क्योंकि आपका जो एग्जाम में आता है एक क्वेश्चन 16 नंबर का होता है, तो 16 मार्क्स के अंदर एटलीस्ट आपको 4 टू 5 पेजेस तो लिखने पड़ेंगे। अब आपको उतना कॉन्सेप्ट नहीं पता कि आप उसके अंदर लिखोगे क्या, तो कैसे लिखना है यहाँ पर ये सब भी बताया जाएगा। तो जिन्होंने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है अगेन सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक आपका knowledge and curriculum का स्टार्टिंग से मैं स्टार्ट करा रही हूँ। इंपॉर्टेंट ही करेंगे हम, जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं पहले वो कवर करेंगे, फिर मैं आपको एक्स्ट्रा टॉपिक्स बताती रहूंगी। जितनी जल्दी आप सब्सक्राइब करोगे, शेयर करोगे, उतनी जल्दी मैं आप लोगों की क्वेरीज के लिए लाइव सेशन ले पाऊंगी इस चैनल पर। चलिए देखिए यहाँ पर लिखा है डेफिनेशन ऑफ knowledge. अब आपको what is knowledge आ जाता है, क्योंकि सब्जेक्ट का नेम ही क्या है, knowledge and curriculum. तो उसके अंदर आपको क्या करना है knowledge and curriculum के अंदर कि फर्स्ट टॉपिक ही आपका ये बनता है कि knowledge क्या होती है, what is knowledge, characteristic क्या है knowledge की, एंड Types of Knowledge क्या है। 3 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इन वन। तो आपके ऐसे क्वेश्चंस आते हैं पेपर में। तो देखिए कैसे लिख सकते हो आप। डेफिनेशन क्या होगी आपकी knowledge की, कि knowledge is a power. ये वर्ड किसने, ये स्टेटमेंट किसने कही है, हॉब्स ने कही है। तो knowledge क्या है, ज्ञान क्या है, एक आपकी शक्ति है जिससे आप क्या कर सकते हो, सा-, काफी सारे कामों को सॉल्व कर सकते हो, आप उसके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग कर सकते हो, चीजों को समझ सकते हो अगर आपको knowledge है तो। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि knowledge क्या है, एक आपका यहाँ पर कॉमन सेंस है knowledge आपकी, कि जो भी without method it is waste. कि अगर आपको कोई मेथड नहीं पता या कुछ नहीं पता, आती नहीं है, कुछ पता ही नहीं है, तो वो क्या है, knowledge वेस्ट है अगर आप किसी भी knowledge को अप्लाई नहीं कर पा रहे हो। Without kindness and it's fascinatism, without religion it is death. But with common sense, अगर आपके पास कॉमन सेंस नहीं है तो आपने जो भी कोई भी मेथड अप्लाई कर लो या विदाउट मेथड, वो वेस्ट है आपकी। बट अगर आप अपने कॉमन सेंस यूज करते हो तो ये क्या है कि it is wisdom.
मेथड के साथ अप्लाई कर सकते हो, पावर है आपकी नॉलेज, चैरिटी कर दे सकते हो, बेनिफिशियंस है, रिलीजन है, वर्च्यू है, लाइफ है, पीस है। ये वर्ड या ये स्टेटमेंट किसने कही है? ली ने कही है। अभी थोड़ा सा आप लोगों के लिए डिफिकल्ट हो गया, अब इसको इजी कैसे बनाया जाए? तो नॉलेज क्या है, अपनी लैंग्वेज में हम तो करेंगे भाई, हमें बुकिश लैंग्वेज नहीं चाहिए। हालांकि ये कुछ नोट्स हैं जो आपके लिए बेनिफिशियल होंगे, शॉर्ट में गिवन है। तो मैं आपको बता दूं कि नॉलेज क्या है आप लोगों की, कि जिस भी चीज की या आपको किसी भी थिंग्स की, ऑब्जेक्ट्स की अगर आपको नॉलेज है और वो ऑब्जेक्ट्स या थिंग्स क्या इंक्लूड करते हैं, नेचर क्या है उसका, या फिर which man ought to do a rational voluntary agents, या फिर the ways and the means of attaining communicating such knowledge. तो यहाँ पर स्मॉल और इजीएस्ट वे में हम समझें नॉलेज को, ज्ञान को, कि अगर मेरे पास नॉलेज है, कॉमन सेंस है, तो मैं आपको आपके साथ कम्युनिकेट कर सकती हूँ। अगर मुझे लैंग्वेज नहीं आती, कुछ नॉलेज नहीं है, मुझे बोलना क्या है, तो मैं कम्युनिकेट भी नहीं कर पाऊंगी। तो क्या हो गया, आप कम्युनिकेट करने में, किसी चीज को अंडरस्टैंडिंग बिठाने में, किसी चीज को प्रॉब्लम सॉल्व करने में, किसी चीज की अंडरस्टैंडिंग या उसके लिए समझने में, या फिर उसके अंदर अपनी कुछ भी एप्लीकेशन करने में, किसी चीज को काम करने में, सब चीज में क्या चाहिए आप लोगों को, नॉलेज चाहिए। तो यही आप लोगों की डेफिनेशन बन जाती है कि नॉलेज क्या है, कि आपकी हर एक चीज की एक अंडरस्टैंडिंग हो गई, कॉमन सेंस हो गई आपकी knowledge. It is used in problem solving situations, कि आप प्रॉब्लम सॉल्विंग सिचुएशंस के अंदर आप यूज करते हो उसे टू क्रिएट थिंग्स, थिंग्स को क्रिएट करने में आपको यूज आते हैं। कुछ डिफरेंट आइडियाज सोचने के अंदर आपको क्या चाहिए, नॉलेज चाहिए। तो ये मेरी सिंपल डेफिनेशन थी, ये मैंने अपने वर्ड्स में बताया आपको कि यहाँ पर क्रिएटिव थिंकिंग के लिए, क्रिएटिव वर्क के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए, कम्युनिकेशन के लिए, इन सब चीजों में आपको क्या चाहिए होती है, नॉलेज चाहिए होती है। और यही आपकी डेफिनेशन बन जाती है नॉलेज से। इतने टिपिकल वर्ड्स याद करने की नीड नहीं है। नेक्स्ट हम यहाँ पर क्या देखेंगे इसके अंदर कि अब नॉलेज की क्या होती है, करेक्टरिस्टिक्स भी होती हैं, कुछ उसकी विशेषताएं होती हैं कि अब आप नॉलेज को कैसे इंप्लाई कर सकते हो भाई। तो नॉलेज क्या हो गया आपका, नॉलेज क्या है, knowledge acquisition involves complex cognitive processes, perception, communication, reasoning, while knowledge is also said to be related to the capacity of acknowledgement in human beings. देखिए फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स या विशेषता उसकी क्या बनी यहाँ पर, अपनी अपनी भाषा में पढ़ो आप सब लोग, जरूरी नहीं कि आप बुकिश लैंग्वेज को रट्टा मारो, क्योंकि बीएड के एग्जाम के अंदर आपके यहाँ पर नॉलेज देखी जाती है। आपको ये नहीं कि आपने कितना लर्न रट्टा मारकर बिल्कुल एज इट इज लिख दिया है, ये नहीं देखा जाता। तो फर्स्ट आपकी करेक्टरिस्टिक क्या बन जाती है कि नॉलेज क्या है, एक आपको कॉम्प्लेक्स कॉग्निटिव प्रोसेस है। कॉग्निटिव क्या होता है, संज्ञानात्मक प्रोसीजर है आपका ही, कि उसके अंदर आप संज्ञानात्मक से आपका क्या क्या जुड़ा होता है, परसेप्शंस लगाना, यहाँ पर इंट्यूशंस होना, या फिर कम्युनिकेशन करना, किसी चीज को प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रीजनिंग देना कि यहाँ पर क्यों हुआ है, वो प्रॉब्लम क्यों अराइज हुई है, रीजन देना। तो यहाँ पर सिंपल वर्ड्स में हमने क्या पढ़ा रीजन देने के लिए या कम्युनिकेट करने के लिए एक कॉग्निटिव प्रोसेस का इस्तेमाल करते हो आप, जिसके अंदर आप परसेप्शंस यूज कर सकते हो, वो क्या हो गया है, एक करेक्टरिस्टिक बन गई है। यहाँ पर और सेकंड देखेंगे, Some methods of generating knowledge such as trial and error, कि अब आप knowledge को कैसे जनरेट कर सकते हो, कि जब तक आप ट्राई नहीं करोगे तो आप अपने knowledge को अप्लाई कैसे कर पाओगे, जितनी गलतियां करोगे उतना ही आप उससे सीखोगे। तो अब आपने यहाँ पर हम कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं पर आपको समझ नहीं आ रहा, आपने कुछ और बता दिया, गलती हो गई आप लोगों से, तो आपने उसको सही किया। ट्रायल एंड एरर मेथड को आप यूज करते हो। फिर लर्निंग फ्रॉम एक्सपीरियंस, सबसे मेन बात कि आप अपने एक्सपीरियंस से सीखते हो। यहाँ पे तो गलत होगा, आपको एक्सपीरियंस मिल गया, पर जब पेपर में आप जाके करोगे तो वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। And to create highly situational knowledge, तो ये आपके क्या हो गए, सेकंड पॉइंट हो गया कि जब आप उसके अंदर क्या यूज करते हो, ट्रायल एंड एरर मेथड को यूज करते हो, लर्निंग फ्रॉम एक्सपीरियंस सीखते हो, हाई, हाईली सिचुएशनल knowledge से आप क्रिएट करते हो। Next, power, a man of knowledge maintains power and knowledge is chosen above gold. कि यहाँ पर क्या है कि एक अगर मैन को knowledge है तो वो पावर को मेंटेन कर सकता है। तो अब देखिए, आप सबसे आ, अपना नोन एग्जाम्पल लेते हैं हम अपना, कि जैसे नरेंद्र मोदी है, अब वो प्राइम मिनिस्टर के पोस्ट पर है, अगर उनके पास, क्योंकि सारी पावर होल्ड किसके पास होता है, प्राइम मिनिस्टर के पास, तो वहां पर अगर उनके पास knowledge नहीं होती तो क्या वो इतने सारे काम कर सकते थे, क्या वो इतना फेम ले सकते थे? नहीं। तो यहाँ पर क्या है, वो ही बंदा पावर को मेंटेन कर सकता है जिसके पास knowledge है। थर्ड पॉइंट आपको मिल गया, तो इजीएस्ट पॉइंट आपको करा रही हूं मैं। Knowledge is like money. Knowledge कैसी है, एक पैसे की तरह है भाई, कि अगर आपको यहाँ पर जितना आपको पैसे का लगता है कि भाई हमारे पास भी उतनी अर्निंग होनी चाहिए, हम क्यों पढ़ रहे हैं कि हम पैसे कमा सकें, तो ऐसे ही knowledge होती है। जितना इंसान पैसों के पीछ-, पीछे भागता है उतना ही knowledge भी वैसी होती है। जितना आप उसके अंदर डिटेल में घुसना चाहोगे उतना ही आप चीजों को और knowledge आपकी बढ़ती रहेगी। तो डीप अंडरस्टैंडिंग तक जाओगे तो आपको डीप knowledge मिलेगी, तो वो क्या होगी, एक पैसे की तरह होती है, जितना उसके पीछे भागोगे उतनी आपको knowledge मिलेगी। नेक्स्ट, knowledge नेवर डिकेज, कि कभी आपने सुना है कि जो आपने पहले आपको पास्ट एक्सपीरियंस था कि वो सड़ गया आपका या खराब हो गया, आपका कोई यूजफुल नहीं है, तो कभी भी आपका knowledge जो है वो खराब नहीं होती है। आपके हमेशा कहीं ना कहीं किसी भी काम में वो knowledge जो आपके पास्ट है, आपको पास्ट में मिली है, वो कहीं ना कहीं यूजफुल आएगी आएगी। Next, information is a source of knowledge. अब यहाँ पर आपके पास एक क्वेश्चन आएगा, क्या इंफॉर्मेशन और knowledge में डिफरेंस क्या है, ये हम आगे अपने कंटिन्यू सेशन में रखेंगे। पर information is the source of knowledge, कि क्या है आपका एक इंफॉर्मेशन क्या है, एक knowledge का एक सोर्स है। Next, Knowledge advances by steps not by leaps. अब यहाँ पर knowledge क्या मिलेगी आपको, यहाँ पर एडवांस कैसे होगी, जब आप और आगे बढ़ोगे, ये नहीं कि आप पीछे जाओगे, आप जितना आगे बढ़ते रहोगे उतनी knowledge आपकी एडवांस होती चली जाएगी। Knowledge is boundless, कि यहाँ पर knowledge की कोई सीमा नहीं है कि आपने ये डिग्री ले ली है तो आपकी knowledge आपको बहुत हो गई है, ऐसा नहीं है। जितना भी पढ़ लो उतना कम है, इतनी सारी चीजें हैं पढ़ने के लिए दुनिया में, तो जितना पढ़ लो उतना कम है। Knowledge exist to be imparted, कि हमारे knowledge इसलिए बननी चाहिए कि हम अपनी knowledge सबके साथ शेयर कर सकें। ये नहीं कि आपके पास knowledge है और आपकी knowledge सिर्फ अपने तक है तो वो किसी काम की नहीं है। जितना knowledge आप शेयर करोगे उतनी आपकी knowledge भी बढ़ेगी और दूसरे की भी हेल्प होगी। Knowledge is a consequence of time. यहाँ पर तो ये आपको काफी सारे करेक्टरिस्टिक्स मिल गई हैं कि आप knowledge की कैसे एक सिंपल भाषा में लिख सकते हो। नेक्स्ट, और आपका ये तरीका है ये लिखने का, मैं बता रही हूँ, क्योंकि जब भी आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए कि उसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या है, पैराग्राफ में लिखने की बजाय आपको कैसे लिखना है, पॉइंट्स के अंदर लिखिए, तो लेंथ थोड़ी दिख-, बढ़ती है। पैराग्राफ में थोड़ी छोटी दिखती है लेंथ, जितने आप पॉइंट्स का यूज करोगे उतना पेपर भी नीट एंड क्लीन लगेगा आपका और साफ सुथरा लगेगा, और आपने लिखेगा कि आपको knowledge है, रियलिटी में ही knowledge है आपको, कि तभी आपने इतना सारा प्रेजेंट किया है। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट देखेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि अब Types of Knowledge से काफी बार आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहाँ पर Types of Knowledge, कितने प्रकार की knowledge या ज्ञान होता है। तो knowledge क्या है आपका, फर्स्ट आता है प्रायरी knowledge. प्रायरी knowledge को हम क्या कहते हैं कि thus there are such judgments which never doubted for a movement. We find them in a basic principle of physics, in a mathematics. The existence of such knowledge is metaphysics. There is no casual judgment without mind thinking in terms of cause and effect. To be knowledge, a synthetic judgment must be necessary and it must be universal. Universality and necessity have their source not in sensation or perceptions. तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ से मिला, हम सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे और उन्हीं को एक्सप्लेन करेंगे अपनी भाषा के अंदर। तो यहाँ पर प्रायर knowledge क्या होती है कि जो आपकी यूनिवर्सल होती है, जो जरूरी होती है, नेसेसिटी होती है, और यही उनका सोर्स है। मतलब कि हमें यूनिवर्सिटी हो गए, जैसे कि यूनिवर्सल क्या हो गए, आपके कुछ लॉज होते हैं, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जो यूनिवर्सल एप्लीकेबल होते हैं, सभी के लिए एप्लीकेबल होते हैं। तो उसी को ही बोला गया प्रायरी knowledge, जो आपको यूनिवर्सल लॉज से, प्रिंसिपल से, जैसे कि आपने पढ़ा होगा फिजिक्स के अंदर कुछ लॉज होते हैं, यूनिवर्सल है, वो कभी चेंज नहीं होंगे। मैथमेटिक्स के अंदर कुछ रूल्स और प्रिंसिपल्स होती हैं, थ्योरीज होती हैं जो सेम रहती हैं, वो आप चेंज नहीं कर सकते हो, उन्हें ही बोलते हैं हम यूनिवर्सल। तो जो knowledge आपको universality and universality and necessity के लिए मिलती है, जो जरूरी होती है, और वही ये उनका क्या हो गया, सोर्स हो गया। जो आपको सेंसेशन कि आपने कुछ परस्यूम कर लिया या परसेप्शन बिठा ली कि हाँ ये हो सकता है, वो knowledge प्रायरी knowledge नहीं कहलाती है, बल्कि कौन सी knowledge कहलाती है जो यूनिवर्सली एप्लीकेबल होती है और जो ज़रूरी होती है। तो ये दो तरीके के वर्ड्स आपको ध्यान रखने हैं प्रायोरी के अंदर, कि जैसे कि आपके प्रिंसिपल्स हो गए हैं, जजमेंट्स हो गए हैं, कि जैसे कि आप लॉज हो गए हैं, और ये आपको यहाँ पर without mind thinking in terms of cause and effect, इनका कोई कॉज एंड इफेक्ट नहीं होता है। तो यहाँ पर आप उसको ये नहीं बताते कि ये ऐसा हुआ है तो ये गलत है, इसके अंदर आप कोई कॉज एंड इफेक्ट नहीं निकाल सकते हो। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, तो यहाँ पर to be knowledge a synthetic judgement must be necessary and it must be universal. तो ये दो वर्ड्स आपको ध्यान रखने हैं प्रायरी के अंदर कि फर्स्ट ऑफ ऑल प्रायरी क्या होता है कि जो आपकी यूनिवर्सल knowledge है, जो आपको सोर्सेस क्या हो गए इसके, दो सोर्स हो गए, यूनिवर्सल और एक नेसेसिटी। और यूनिवर्सल क्या होता है, इट इज यूनिवर्सली एप्लीकेबल, कि such as laws of mathematics, principles of physics and mathematics, कि दैट कांट बी चेंज, जिसे आप चेंज नहीं कर सकते हो, तो वो उन knowledge को हम क्या कहते हैं, प्रायरी knowledge कहते हैं। If smoke is there behind the mountain it means fire is also there, thought fire is not visible to us. अब यहाँ पे क्या बोला कि यहाँ पर जैसे कि एग्जाम्पल दे दिया उन्होंने कि यहाँ पे कि not in sensation और परसेप्शन बट इन रीजन। एग्जाम्पल जैसे कि एक अगर पहाड़ के पीछे एक आग लगेगा, आपको धुआँ निकलता हुआ दिख रहा है, तो आपके माइंड में थॉट क्या आएगा यहाँ पर कि पीछे आग लगी होगी, पर आपने देखी नहीं है वो आग, पर आपने थॉट बिठा लिया क्या है वो आग लगी होगी। बट यहाँ पे अगर ये एक यूनिवर्सल है कि अगर कोई एक धुआँ आ रहा है तो कहीं पर एक आग लगी होगी, कुछ रीजन रहा होगा तभी वहाँ से वो स्मोक निकल रहा है, तो वो क्या हो गया, ये एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल सा बैठ गया है। पर जो आपने देखा नहीं है, जो आपने विजिबल नहीं हुआ है, तो वो knowledge आपकी क्या होती है, प्रायरी knowledge होती है, कि उसका आपके पास रीजन है कि अगर वो आग लगी है तो वो क्यों, अगर वो धुआँ दिख रहा है तो वो क्यों दिख रहा है, क्योंकि आग लगी है वहाँ पर। क्लियर हो गया, उसे बोलते हैं प्रायरी knowledge. नेक्स्ट आएगा एम्पेरिकल और पोस्टीरियर knowledge. अब पोस्टीरियर और एम्पेरिकल क्या होता है, डिराइव फ्रॉम एक्सपीरियंस। जो knowledge आपको किससे मिलती है, एक्सपीरियंस से मिलती है। It inform us that object has such properties but not that it must have these qualities. In other words, such as our judgments are lacking in necessities. They are lacking universality. यहाँ पर अब एम्पेरिकल के अंदर जहाँ पर एक्सपीरियंस आ जाएगा तो वहाँ पर यूनिवर्सैलिटी हट जाएगा। ये ध्यान रखिएगा क्योंकि यूनिवर्सल के अंदर आपके एक्सपीरियंस नहीं आते हैं। तो एक्सपीरियंस से आपको सबसे पहला वर्ड दिखे तो आप क्या करोगे, एम्पेरिकल पे जाओगे। एम्पेरिकल क्या होता है, आपका एक्सपीरियंस है, जो knowledge आपने एक्सपीरियंस, कोई चीज़ आपने ट्राई करी होगी, आपको एक्सपीरियंस मिला और आपने उसको अप्लाई किया, तो वो knowledge क्या होगी, आपके एक्सपीरियंस कहलाएगी।
Clear? But the knowledge yield in certain and problematic. This type of knowledge is gained through observation. आपने कोई चीज ऑब्जर्व करी है, परसेप्शंस लगा लिए, सुपरविजन्स लगाए एंड एक्सपीरियंसेस लगाए, उनको हम क्या बोलते हैं? एम्पिरिकल नॉलेज बोला जाता है या फिर पोस्टीरियर नॉलेज भी बोला जाता है। तो ये दोनों आपको ध्यान रखने हैं। दो टाइप्स अभी पढ़े हैं हमने, एक हो है यूनिवर्सल के साथ हमें जो मिलती है उसको हम बोलते हैं प्रायरी नॉलेज। दूसरा पढ़ा हमने कि जो ऑब्जर्वेशन, परसेप्शन, एक्सपीरियंस के साथ मिलती है उसको हम क्या कहते हैं? एम्पिरिकल नॉलेज कहते हैं। नेक्स्ट, अदर टाइप्स के अब नॉलेजेस क्या हैं आपकी? First, intuitive knowledge. Intuitive अभी सिर्फ हम वर्ड्स में पढ़ते हैं। इंट्यूटिव क्या होता है कि आपको एकदम से इंट्यूशन आई कि ये चीज होने वाली है आपकी, तो it means कि आपको आइडियाज गेन हुए कि ये होने वाला है आपका, या आपको कोई एक सर्टेन नॉलेज मिली पर उसके कोई परसेप्शन नहीं है, उससे कनेक्शन नहीं है, उससे लेना देना नहीं है। This is the clearest and most certain knowledge, कि आपको सर्टेन नॉलेज के एकदम से आती है आपको ये। It needs not to be proved and can not be proved. अब आप अपनी परसेप्शन, अपनी आप इंट्यूशन आप किसी को कैसे प्रूव कर सकते हो? तो हम इसको जरूरत भी नहीं पड़ती है प्रूव करने का, और ये प्रूव होता भी नहीं है क्योंकि आप इसको प्रूव ही नहीं कर सकते ना कि आपके माइंड में एकदम से क्या आपको इंट्यूशन आई, तो वो चीज होती है आपकी intuitive knowledge, most easiest. Next, demonstrative knowledge. Demonstrative knowledge क्या होता है आपका कि यहाँ पर आपको कुछ आइडियाज को, जैसे कि आप कोई चीज करके दिखा रहे हो, कोई जैसे कि एक डेमो होता है ना, डिमॉन्स्ट्रेटिव नॉलेज उसे ही कहते हैं कि हमारा माइंड क्या होता है कि कई बार हमारा माइंड कि कोई आइडियाज को अनेबल लेना, उसको परसीव करना इमिडिएटली वहां पर क्या कर नहीं ले पाता है, पर हम क्या कर सकते हैं, उसको इनडायरेक्ट या डायरेक्ट वे में भी दे सकते हैं। जैसे कि this type of knowledge acquired by intervening ideas is called mediate, rational और डिमॉन्स्ट्रेटिव नॉलेज। देखिए थोड़ा सा टफ हो जाएगा इसमें समझना, पर मैं आपको इजीएस्ट वे में बताती हूँ। डिमॉन्स्ट्रेटिव नॉलेज क्या होता है कि कई बार आपको आइडियाज आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, माइंड में आइडियाज नहीं आते हैं, पर उसकी जगह हम क्या कर सकते हैं कि आपको मैं कोई डेमो दूं, जैसे मैं हम क्लास ले रहे हैं तो आपको एक डेमो मिल रहा है कि हम आंसर्स को कैसे लिख सकते हैं, तो अब आपको डेमो लेने के बाद माइंड में आंसर्स आ गए कि हम ऐसे लिख सकते हैं पॉइंट्स फॉर्म में डायग्रामेटिक बनाकर, तो वो चीज उसको मैंने आपको डिमॉन्स्ट्रेट किया और उसी नॉलेज को आपको क्या बोला गया, डिमॉन्स्ट्रेटिव बोला गया। नेक्स्ट है सेंसिटिव नॉलेज। सेंसिटिव नॉलेज क्या हो गया आपका यहाँ पर कि this knowledge of particular existence of external things goes beyond bare possibility. जैसे कि यहाँ पर इसमें बोला जाएगा आपका कि आपके कुछ we are awake efforts kind of evidence which is beyond any reasonable doubt.
देखिए सेंसिटिव नॉलेज यहाँ पर क्या होती है आपकी कि जो आपकी एक एक्सटर्नल थिंग से बियॉन्ड जाती है। लाइक like यहाँ पर सेंसिटिव एकदम से कि आपके माइंड में आइडियाज आ गए, ठीक है, बट वो कुछ काम नहीं कर पा रहे हैं, फिर आपने उसको चेंज करा कि आप उस सिचुएशन में वो आइडियाज नहीं लगा पा रहे हो, तो एक सेंसिटिव एक सेंसिटिव नॉलेज हो गई वो आपकी कि वो उसके ऊपर कि वो एक रीजनेबल डाउट नहीं है आपका, तो वो आपकी क्या कहलाएगी, उसने जॉन लॉक ने इस नॉलेज को क्या बोला गया, सेंसिटिव नॉलेज बोला गया, कि उनके कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, बेयर कम पॉसिबिलिटी है, बल्कि एक उसकी जो एग्जिस्टेंस है वो उसकी जो एग्जिस्टेंस है वो थोड़ी कम पॉसिबल वाली है, तो उसे हम बोलते हैं सेंसिटिव नॉलेज। अथॉरिटेटिव नॉलेज क्या होता है कि जैसे we have knowledge about some principles that are permanent, irresistible, universal as earth revolves around the sun. This fact are proved by scientists and we read them from the books and some knowledge is provided by our teacher. This type of knowledge is given by some authorities, that is why it's called authoritative teacher knowledge. कि जो आपको यूनिवर्सल एप्लीकेबल होती है, परमानेंट होती है और जो टीचर्स आपको बुक्स से आपके तक डिलीवर करती हैं और कुछ अथॉरिटी की तरफ से आपको डिलीवर की जाती हैं, इसलिए उसका नाम क्या पड़ जाता है, अथॉरिटेटिव नॉलेज पड़ जाता है। कि जैसे आपके टीचर्स ने, आपकी बुक्स ने, आपके साइंटिस्ट ने वो नॉलेज आपको दी है, तो वो क्या हो जाएगी, आपकी अथॉरिटेटिव नॉलेज हो जाएगी, जो आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो, यूनिवर्सली रहता है। नेक्स्ट, रिवील्ड नॉलेज। रिवील्ड क्या होता है कि हम जब कोई एक आइडिया को या किसी चीज को हम उसको रिवील कर दें, जैसे कि एग्जाम्पल लें इसका, जैसे कि आपको ये रिवील्ड नॉलेज कि आपकी कोई नॉलेज, कोई थिंग्स आपको नहीं पता, पर वो आपके ग्रंथों में, रिलीजियस बुक्स के अंदर लिखी हुई है और आपने अगर पढ़ा, उसको पढ़ा, जैसे कि कोई पहले के राजा महाराजा थे, आपके सेंट थे, तो उन्होंने वो नॉलेज निकाली है अपने उसमें और वो ढूंढ कर उन्होंने उसके अंदर लिखी है कि ऐसा हुआ था, ऐसा भी है, और वो आपको नहीं पता, आप ग्रंथ पढ़ते हो और उन रिलीजियस बुक के अंदर उनके बारे में डिस्कशन की गई है, तो वो उसे क्या कहते हैं, हमने किसी रहस्य को खोला है, वो हो जाएगा आपका रिवील्ड नॉलेज। क्लियर? तो ये था आपका आज का सेशन जिसके अंदर हमने टाइप्स ऑफ नॉलेज को कवर किया है। तो ऐसे ही पॉइंट्स के अंदर आपको इतना भी लिखोगे तो चलेगा, बहुत ज्यादा इसके अंदर आपका है कि जैसे कि अदर टाइप्स ऑफ नॉलेज हो गया, इंट्यूटिव है, डेमॉन्स्ट्रेटिव है, सेंसिटिव नॉलेज है आपकी, अथॉरिटेटिव नॉलेज है एंड रिवील्ड नॉलेज है। इजीएस्ट फॉर्म में मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट इसके हमने पढ़ा पहले जो इंपॉर्टेंट टाइप्स थे इसके, एम्पेरिकल एंड पोस्टीरियर नॉलेज, फिर उससे पहले पढ़ा प्रायरी नॉलेज। इससे पहले हमने किया था कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ नॉलेज, वो भी पॉइंट्स फॉर्म में आप लिखिएगा। एंड उससे पहले बस थोड़ा सा अगर आए कि व्हाट इज नॉलेज, तो नॉलेज को अपने टर्म्स के अंदर डिफाइन कर दीजिएगा फोर टू फाइव या सिक्स लाइंस के अंदर इनफ रहेगा। इतना भी प्रेजेंटेबल वे में आप करते हो तो वेल एंड गुड। ऐसे ही आपको प्रेजेंट करना है और ऐसे ही आपको समझना है। उसके बेसिक बेसिक पॉइंट आप उठा लीजिए और उसी को आप क्या कर दीजिए, एक्सप्लेन कर दीजिए एक पॉइंट की फॉर्म में, एक पैराग्राफ की फॉर्म में।
तो ऐसे आपको प्रेजेंट कर कर आना है पेपर अपना। I hope कि आपको ये सेशन से हेल्पफुल हुआ होगा, मज़ा आया होगा पढ़ने में कि टाइप्स क्या होते हैं, प्रायरी किसे हम जो कहते हैं, यूनिवर्सली जो आपको मिलती हैं, लॉज एंड प्रिंसिपल से नॉलेज, और एम्पेरिकल क्या होता है जो आपको एक्सपीरियंस परसेप्शन से मिलते हैं। नेक्स्ट आपने यहाँ पढ़ा इंट्यूटिव नॉलेज क्या होता है कि एकदम से आपको इंट्यूशन आई कि आपको ये काम करना है जिसे आप प्रूव नहीं कर सकते और वो प्रूव होता भी नहीं है। डिमॉन्स्ट्रेटिव नॉलेज क्या होता है कि कोई आपको डेमो दिया और आपने उसको समझा और फिर आइडियाज आप अपने माइंड में लेकर आए। सेंसिटिव नॉलेज क्या होता है जिसको आप which is beyond any reasonable doubt, उसको कोई रीजनेबल डाउट नहीं होता कि जैसे कि पॉसिबिलिटी कम होती है उसकी, जैसे उसके एग्जिस्टेंस है, उसकी एग्जिस्टेंस है उसकी पॉसिबिलिटी कम होती है कि जैसे आपको कोई भी आइडिया आया दिमाग में पर उसका एग्जिस्टेंस कुछ नहीं है तो पॉसिबिलिटी कम है, वो हो जाएगी सेंसिटिव नॉलेज। अथॉरिटेटिव नॉलेज क्या होती है जो परमानेंट यूनिवर्सली एप्लीकेबल होती है, जो आपको बुक से मिलती है और आपकी टीचर्स, आपके साइंटिस्ट, आपके ट्यूटर्स आपको देते हैं, तो वो हो जाएगा अथॉरिटेटिव नॉलेज। रिवील्ड नॉलेज कहलाए गई कि जो रहस्य आपके ग्रंथों में, रिलीजियस बुक्स के अंदर खोले गए हैं, तो वो कहलाए जाते हैं आपके रिवील्ड नॉलेज। चलिए फिर, अच्छा लगा होगा आपको सेशन तो लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much. अगर आपको ऐसे ही सेशंस चाहिए तो लाइक एंड शेयर जितना आप करोगे उतना ही मैं आपको क्लासेस दे पाऊंगी। Thank you so much.